भारत सरकार द्वारा संचालित विभ्विन फ्लाक्शिप योजनाओं इनके प्रभावी क्रियानवन की जानकारी एवं लाव आमजन तक पहुचाने वे पात्र व्यक्तियों को योजनाओं से मोके पर जोडने वे योजनाओं के निर्धारिस लक्षेप प्राप्ति के विक्सित भारा संकल प्यात्रा प्रारम की गई है यात्रा के तहट जिले के विभेनस्थानों पर कैम्प आई उजित की जाएंगी जिला कलेक्टर अविचल चत्रुवेदी ने बताया कि 16 दिसंबर को प्रताप ओडिटोरियम में विक्सित भारा संकल प्यात्रा अवियान का जिला स्तरिय शुभाराम कारिक रमा युजित होगा जिसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी वे मुख्या मंत्री भजनलाग शर्मा लाइब टैलिकास्ट के माधियम से अपना उद्वोधन देंगी इसके पशात युजना की प्रचार वेन को हरी जडि दिखाकर रवाना किया जाएगा इसी दिन उम्रेंट पंचाय समीदी की ग्राम पंचाय भुगोर में प्रचार वेन द्वारा आमजन को जागरु किया जाएगा साती 17 दिसम्र को भुगोर में पूरे दिन कैम का योजन होगा उन्होंने बताये कि जिले के शहरी शेत्रों के लिए इस अभियान का शुभारा मठारा दिसम्र को प्राता नौ बजे मिनिसर्ची वाले परीसर से कैम्प लगा कर किया जाएगा उन्होंने आमजन से आगरे किया है कि विखसित भारस अंकल प्यातरा भियान के तहट आयोजित होने वाले कैम्पों में पहुँचकर केंदर सरकार की कल्यान कारी योजनाओ की जानकारी प्राक्त कर पात्रता नुसार मोके पर ही अपना रिजिस्ट्रेशन करा कर योजनाओ में कैमपा यूजित होंगे। में कैमपा यूजित होंगे। अठारा दिसम्बर को भुलेरी एवं जामडोली, 19 दिसम्बर को सलोली एवं बबेली, 20 दिसम्बर को माचाडी एवं दोरोली, 17 दिसम्बर को पंचायस समीती ठारगाजी की गराम पंचायद बसाई, जोगियान एवं भुडियावास, 18 दिसम्बर को दुहार चौगान एवं दुआरापूर 19 दिसम्बर को सुर्चनपूर एवं मालुताना 20 दिसम्बर को सालेटा एवं गडबसई में कैम्प आयोजित होंगे उन्होंने बताया कि यात्रा का कारेक्रम संबंदित ग्राम मजद मुख्याले पर आयोजित किया चाएगा उन्होंने बताया कि एक दिन में दो कैम्प आयोजित होंगे तथा वेन मध्यानाहा पूर्व के कैम्प में पहुँचकर योश्राओं का प्रचार प्रसार करेगी 20 दिसम्बर को अरावली विहार काला कुवा पार्क वे जोतीरा फूले सरकिल के पास वन विभाग कार्याले 21 दिसम्बर को सामुदाइक भवन भुद्वी हार वे वीर सावरकर नगर की शाम मंदर के पास मैंदान में 22 दिसम्बर को नगले सर्किल के पास नहरू गाडन वे भगा सिंग्च राहे के पास नवीज स्कूल में, 23 दिसम्बर को एनेवी धाने के पास सेक्टर ओफिस नंबर 5 वे खुदन पूली जोहर पर एवं 24 दिसम्बर को नगण निकम कार्याले में कैम पायू चित हुगा.